Hello and welcome to my YouTube channel. As you already know that we had completed the topics of unit first, almost all the topics, और कुछ लास्ट के कुछ टॉपिक्स रह गए हैं जिनको आज हम कंप्लीट कर रहे हैं, जिसमें मॉडर्नाइजेशन को पढ़ रहे हैं और उसके बाद हमारा एक टॉपिक रह गया जिसका नाम है ग्लोबलाइजेशन। ठीक है, तो मॉडर्नाइजेशन बेसिक बेसिक मैंने आपको समझाया है। आज हम इस वीडियो में क्या सीखेंगे? इस वीडियो में आज हम सीखेंगे मॉडर्नाइजेशन और Modernity को Sociologists ने क्या कहा। ये वीडियो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके क्वेश्चंस आएंगे, याद रखिएगा। मॉडर्नाइजेशन बेसिक मैंने आपको अंडरस्टैंड करवाया, उस पर मैंने ऑलरेडी एक लेक्चर दिया है कि मॉडर्नाइजेशन क्या होती है, उसका हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव क्या है, वो कहाँ से स्टार्ट हुई मॉडर्नाइजेशन Modernity। ठीक है, तो आज जो मेन इसका है एक्चुअल में कि Modernity को Sociologists ने क्या कहा, मॉडर्नाइजेशन क्या होती है अकॉर्डिंग टू the Sociologists. ठीक है, तो चलिए समझते हैं Sociologists क्या कहते हैं मॉडर्नाइजेशन को। पहले हम देखेंगे क्लासिकल थिंकर्स, जो सोशियोलॉजी के पहले जो थिंकर्स हैं उनको समझेंगे। तो उसमें से नंबर वन पे आते हैं इमाइल दुर्खिम। दुर्खिम क्या कहते हैं? दुर्खिम कहते हैं मॉडर्नाइजेशन और Modernity means it is differentiation. याद रखना ये टर्म्स को आप याद रखना। तो आपको इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, आप बताइए दुर्खिम ने Modernity को क्या कहा। ठीक है, उसने कहा Modernity को it is a differentiation और स्ट्रेटिफिकेशन भी कह सकते हैं। ठीक है, इससे क्या होगी, उसने कहा जब सोसाइटी में डिफरेंसेस होते हैं, स्ट्रेटिफाइड होती है सोसाइटी में, एक को एक काम दिया जाता है, दूसरे को दूसरा काम, तीसरे को तीसरा काम, उससे क्या होता है, ये इंटरडिपेंडेंट होते हैं, एक दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं। ठीक है, प्रोफेसर, टीचर, सभी डॉक्टर्स, डॉक्टर टीचर पे डिपेंडेंट, टीचर डॉक्टर पे डिपेंडेंट है, रिटेलर अलग अलग से काम, टेलर, तो सभी एक दूसरे पे इंडिपेंडेंट है। तो वो कहते हैं जब सोसाइटी में डिफरेंसेस होती हैं, हम कहते हैं according to Durkheim it means Modernity. ठीक है, ये क्या क्रिएट करता है, dependence with which called functional dependence, यानी एक दूसरे के काम पे ये डिपेंडेंट रहते हैं। ठीक है, people depend on each other. ठीक है, चलिए उसके बाद उसके बाद है हमारे जॉर्ज सिमेल। जॉर्ज सिमेल ने क्या कहा, और यहां मैंने नोट करके लिखा है, the more is society stratified, जितनी सोसाइटी स्ट्रेटिफाइड होगी अलग अलग ग्रुप्स में, greater is the level of Modernity. किसने ये कहा है? अकॉर्डिंग टू दुर्खिम। ठीक है, then हम किससे समझेंगे, then हम समझेंगे जॉर्ज जिमेल को। ठीक है, जॉर्ज जिमेल ने क्या कहा, इसने कहा city life, city and money makes the Modernity. यानी जॉर्ज जिमेल का क्या फ्रेज है Modernity के रिलेटेड, इसने कहा Modernity means city and economic and economy makes the Modernity. City economy, city और मनी क्या बनाती है, यही Modernity बनाती है, ठीक है। इजी कंसेप्ट है। किसने ये कहा है? जॉर्ज जिमेल ने कहा है, याद रखिएगा, भूल मत जाइएगा। पहले किसने कहा था? पहले हमने किसको पढ़ा? पहले हमने दुर्खिम को पढ़ा। दुर्खिम ने क्या कहा? दुर्खिम ने Modernity को कहा डिफरेंशिएशन। अब जॉर्ज जिमेल ने क्या कहा? जॉर्ज जिमेल ने Modernity को क्या कहा? जॉर्ज जिमेल ने Modernity को कहा it is city and economy makes the Modernity, यानी सिटी लाइफ जो है इसी को हम Modernity कहते हैं। और किसको कहते हैं? और हम कहते हैं इकोनॉमी को। ये क्या बनाते हैं? ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं? ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं? Modernity बनाते हैं, ठीक है। Then Modernity consists of the city life, जिसमें सिटी लाइफ होती है, सिटियों में लोग ज़्यादा रहते हैं, and the diffusion of money. Diffusion of money का मतलब होता है, हम सोशियोलॉजी में कहते हैं जब एक चीज़ एक के पास पहले एक के पास होगी, फिर दूसरे के पास जाएगी, फिर तीसरे के पास जाएगी, यानी एक ग्रुप से दूसरे, दूसरे से तीसरे, ठीक है। तो डिफ्यूजन ऑफ मनी का होगा, तो हम क्या कहेंगे according to George Simmel it is Modernity, ठीक है। Then उसके बाद, उसके बाद किसको हमें समझना है? उसके बाद हम समझेंगे मैक्स वेबर को। मैक्स वेबर को आपको याद रखना है। मैक्स वेबर ने Modernity और मॉडर्नाइजेशन को क्या कहा? इसने कहा Modernity modernization it, it is rationality, ठीक है। जब लोग किस पे काम करते हैं? रीजन्स पे काम करते हैं। विच कैरेक्टराइज, जो कैरेक्टराइज होती है ह्यूमन एक्शन, जो ह्यूमन एक्शन होती है, जो लोग एक्शन करते हैं वो किस बेस पे बेस होती है? वो रैशनैलिटी पे बेस होती है। रैशनैलिटी मीन्स रीजन पे बेस होती है, ठीक है। Then आपको क्या समझना है? Then हमें समझना है according to the Karl Marx. Karl Marx ने क्या कहा? कार्ल मार्क्स ने कहा it is the commodification, ठीक है। आप बोलोगे सर कमोडिफिकेशन का मतलब क्या आता है? Commodification means turning something into the item, यानी सोसाइटी में जो कोई भी चीज है उसको एक आइटम बनाना, आइटम कोई चीज बनाना, कोई प्रोडक्ट बनाना, और दैट कैन बी सोल्ड, जिसको बाद में क्या कर सकते हैं, जिसको आइटम बना के उसको सोल्ड भी कर सकते हैं, बेच भी सकते हैं, और ब्रॉट यानी खरीद भी सकते हैं, सेल यानी दोनों प्रोसेसेस कर सकते हैं। कोई भी चीज़ जो भी सोसाइटी में है उसको एक प्रोडक्ट बनाना और मार्केट में ले आना, और मार्केट में उसका क्या होना, बाय एंड सेल प्रोसेस होना, ठीक है। तो मार्क्स ने क्या कहा? मार्क्स ने कहा Modernity मीन्स when society इस लेवल पे पहुंचती है, सोसाइटी में जो कोई भी चीज़ होती है उसको एज ए आइटम प्रोड्यूस किया जाता है, उसको एज ए प्रोडक्ट बनाया जाता है और मार्केट में बेचा जाता है, ठीक है, मार्केट में बेचा और खरीदा जाता है। तो मार्क्स ने क्या कहा? मार्क्स ने कहा मोर प्रोडक्शन चाहिए कैपिटलिस्ट्स को, तो वो किसी चीज़ का भी क्या बना सकते हैं, प्रोडक्ट बना सकते हैं, उनको प्रॉफिट ज़्यादा चाहिए, ठीक है। He said for the capitalism, इसने कहा इन कैपिटलिज्म, जो कैपिटलिज्म आया है, everything in the society, Marx ने कहा जो भी सोसाइटी में है, जो भी चीज़ें सोसाइटी में, उसको कैपिटलिस्ट ने कमोडिटी की तरह पेश किया। कमोडिटी मतलब उसको प्रोडक्ट बनाया, मार्केट में लाया और भेजा। वो कहते हैं इवन डांस, ड्रामाज, लिटरेचर यानी बुक्स, रिलीजन, वो कहते हैं even religion, everything in the society is commodity. जो भी चीज सोसाइटी में उसको कैपिटलिस्ट ने एज ए कमोडिटी बनाया, एज ए प्रोडक्ट बनाया और सोसाइटी में लाया और बेच रहे हैं, ठीक है। तो क्या कहते हैं वो, मार्क्स कहते हैं Modernity means modernisation means commodification, ठीक है, याद रखना, भूल मत जाना। नेक्स्ट, वही सॉरी, तो मार्क्स ने क्या कहा? मार्क्स ने कहा it is the manufactured, it is manufactured and sold in market. जो भी चीज़ें सोसाइटी में होती है उसको मैन्युफैक्चर किया जाता है और कहाँ भेजा जाता है? मार्केट में भेजा जाता है। ये कहते हैं मार्क्स इवन रिलीजन रिचुअल्स जो हैं उनको भी जब कहाँ उनको भी एज अ पेश किया जाता है कमोडिटी में, उनको भी इस दौर यानी Modernity के दौर में क्या किया जाता है? बेचा जाता है, ठीक है। देयरफॉर मॉडर्नाइजेशन इज नथिंग। तो मार्क्स कहता है मॉडर्नाइजेशन जो है ये नथिंग कुछ भी नहीं है, बट ए कमोडिटी। ये क्या है? एक कमोडिटी, a thing to be brought, एक वो चीज़ जिसको हम क्या कर सकते हैं, बेच भी सकते हैं और खरीद भी सकते हैं, in items for the trade and commerce. किसके लिए? ट्रेड एंड कॉमर्स के लिए इसको यूज किया जाता है। Now we will move to the contemporary sociologists. Contemporary sociologists क्या बोलते हैं Modernity को, ठीक है। तो कंटेम्पररी सोशियोलॉजिस्ट जो है उनमें से पहले नंबर पे आएगा एंथोनी गिडन। एंथोनी गिडन कहते हैं Modernity इज मल्टी डायमेंशनल। देखो अभी तक हम जिस जिसकी हमने Modernity पढ़ी उसने कहा Modernity, दुर्खीम ने कहा डिफरेंशिएशन, कार्ल मार्क्स ने कहा कमांडिफिकेशन, तो जॉर्ज जिमेल ने कहा सिटी लाइफ इकोनॉमी, उसके बाद मार्क्स ने कहा कमांडिफिकेशन। लेकिन एंथोनी गिडन ने कहा कि आप Modernity को एक ही टर्म के साथ, इन वन टर्म के साथ आप कनेक्ट नहीं कर सकते और बोल सकते ये मॉडर्न। इसने कहा it is multi dimensional. Multi dimensional means इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, इसको आप एक टर्म नहीं दे सकते, इसको बहुत सारी टर्म्स देनी है, मल्टी डायमेंशनल, ठीक है। इसमें बहुत सारी चीज़ें, इसमें एक ही चीज़ नहीं होती है। तो जो एंथोनी गिडन है इसकी एक बुक है, वो याद रखिएगा, the constitution of the society, ये भूल मत जाइएगा। इसमें इसने Modernity को डिफाइन किया। Modernity can not be an enough in a single term, यानी Modernity को आप एक सिंगल टर्म के साथ जोड़ नहीं सकते हैं, इसमें बहुत सारी टर्म्स आएंगी, ये मल्टी डायमेंशनल है। तो गिडन ने क्या कहा, according to Giddens there are four main institutional aspects of Modernity. Modernity के चार बेसिक इंस्टीट्यूशनल एस्पेक्ट्स है। सर क्या क्या है? कैपिटलिज्म आप पहले याद रखोगे, कैपिटलिज्म मैंने आपको ऑलरेडी बताया है। कैपिटलिज्म का मतलब होता है बिजनेस जो है उसको ओन करते हैं, वो रन करते हैं। कौन रन करते हैं? फॉर प्रॉफिट, प्रॉफिट के लिए बाय द इंडिविजुअल्स। जब इंडिविजुअल्स यानी प्राइवेट प्रॉपर्टी होती है, नॉट द स्टेट, स्टेट उसमें इन्वॉल्व नहीं होता, उसको हम क्या बोलते हैं? कैपिटलिज्म, ठीक है। देन उसने दूसरा क्या कहा, पहले उसने कहा कैपिटलिज्म जब आता है, कैपिटलिज्म मीन्स मॉडर्नाइजेशन। दूसरा उसने कहा कोऑर्डिनेट, सॉरी दूसरा उसने कहा इंडस्ट्रियलाइजेशन, जब इंडस्ट्रीज आती है, ठीक है, फैक्ट्रीज बनती हैं, सोसाइटी में ज्यादा से ज्यादा फैक्ट्रीज बनती है। Then coordinated administration, coordinated administration, administrative power focus through the surveillance. याद रखना एडमिनिस्ट्रेशन कोऑर्डिनेटेड, साथ साथ जब एडमिनिस्ट्रेशन होती है, एडमिनिस्ट्रेशन साथ साथ चलती है, ठीक है, लेकिन थ्रू द सर्वेलेंस। सर्वेलेंस मतलब याद रखना सीसीटीवी कैमरा, जो भी कैमराज की तरह आज हमारी जो सर्वेलेंस होती है, अगर आप एक इंडिविजुअल को देखेंगे उसको आज स्टेट जो है वो कैसे कंट्रोल करता है, वो सर्वेलेंस के थ्रू कंट्रोल करता है। सर्वेलेंस मीन्स उसके अगर आप देखेंगे एग्जांपल आधार कार्ड, तो आपका जो फिंगरप्रिंट है वो किसके पास है? गवर्नमेंट के पास है। और आपके ऊपर सीसीटीवी कैमराज लगे हुए हैं जहां से आपको क्या करता है स्टेट, क्या करता है? कंट्रोल करता है। ठीक है, समझ आई बात। दूसरा ये इसने कहा, तीसरा इसने क्या कहा? तीसरा इसने कहा, गिडन ने तीसरा कहा मिलिट्री पावर। जो मिलिट्री पावर है वो स्टेट कहां रखती है? अपने पास रखती है, याद रखिएगा मिलिट्री पावर। वो कहते हैं means of violence in the hands of state, जो वायलेंस के तरीके हैं लोगों पे वायलेंस करना, वो कंट्रोल भी कौन रखता है? वो स्टेट अपने पास रखता है। किससे? In terms of the military power. ठीक है, तो वो Modernity को क्या कहता है? Modernity वो तीन चीज़ों को कहता है, कौन कौन से, किस किस को कहता है वो, वो याद रखिएगा आप। इसने कहा मल्टी डायमेंशनल, यानी बहुत सारी टर्म्स इसने दी। पहला कहा कैपिटलिज्म, दूसरा कहा industrialisation, sorry capitalism, capitalism then sorry ये इंडस्ट्रियलाइजेशन ही है, कैपिटलिज्म, कैपिटलिस्ट, कैपिटलिज्म है यहाँ, इंडस्ट्रियलाइजेशन इसी के साथ। दूसरा इसने कहा कोऑर्डिनेटेड, एक सेकंड सॉरी सॉरी यहाँ मिस्टेक हो गई है थोड़ी। इसने चार टर्म्स दिए हैं। पॉइंट नंबर वन इसने कहा कैपिटलिज्म, दूसरा इसने कहा इंडस्ट्रियलिज्म, इंडस्ट्रियलाइजेशन, तीसरा इसने कहा coordinated administrative power focus through the surveillance, जो सर्वेलेंस के थ्रू आपको कंट्रोल करती है, कौन? एडमिनिस्ट्रेशन आपको कंट्रोल करती है। और चौथे नंबर पे इसने कहा क्या? मिलिट्री पावर। ठीक है, तो ये हो गया एंथनी गिडन का क्या, ये हो गया एंथनी, एंथनी गिडन का मॉडर्नाइजेशन और Modernity. फिर उसके बाद, फिर उसके बाद हमें किसको समझना है? इसके बाद हमें समझना उल्रिक बेक को। उल्रिक बेक ने क्या कहा? उल्रिक बेक भी एक नए कंटेम्पररी Sociologist है। इसने कहा, उल्रिक बेक ने कहा Modernity leads to the risk society. याद रखना, अगर आपको ये क्वेश्चन पूछा जाए किसने कहा Modernity जो है वो हमें लीड करती है, ले जा रही है एक रिस्क सोसाइटी की तरह, वो किसने कहा? उल्रिक बेक ने कहा। ठीक है, याद रखना, भूल मत जाना। इसकी एक बुक है उल्रिक बेक की 1992 में, जिसका नाम ही है रिस्क सोसाइटी। बुक का नाम ही है risk society towards a new modernity, जो हमें कहाँ ले जा रही है? नई Modernity की। किसने कहा? उल्रिक बेक ने कहा। He said modern, modern society creates a large number of risks for the people. इसने कहा जो मॉडर्न सोसाइटी है, जो कंटेम्प्रेरी सोसाइटी है, ये कहाँ की ले जा रही है? लार्ज नंबर ऑफ रिस्क, इसमें बहुत सारे रिस्क है। किसके लिए? लोगों के लिए। जैसे इसने कहा फास्ट फूड, तो फास्ट फूड की वजह से क्या है, नए नए डिजीज आ गए, हेल्थ जो आपका है वो चेंज हो गया, ग्लोबल वार्मिंग की तरफ लेकर गए, डिग्रेडेशन ऑफ एनवायरनमेंट हो रहा है। जैसे हमारे जो साइंस के बैकग्राउंड के हैं, एनवायरमेंटल साइंस के, वो कहते हैं कि जो नेक्स्ट आने वाली जनरेशन होगी उनके लिए वाटर की प्रॉब्लम्स होगी, ग्लोबल वार्मिंग होगा, टेम्परेचर इंक्रीज होगा अर्थ पे। ठीक है, तो ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं जो मॉडर्न सोसाइटी है वो कहाँ की ओर ले जा रही है? रिस्क सोसाइटी। तो उसमें क्या है, इसमें खतरा है सोसाइटी को, सोसाइटी कभी भी कोलैप्स हो सकती है। ठीक है, यानी लोग कभी भी मर सकते हैं।
He said, note करके मैंने लिखा, he said now we are in second modernity. याद रखना ये पॉइंट, अगर ये पॉइंट आएगा कि सेकंड Modernity का कंसेप्ट किसने दिया है, वो भी उर्लिक बेक ने दिया है। याद रखना सेकंड Modernity इसने कहा है। Which to him is a risk society, जो क्या है, एक रिस्क सोसाइटी है। People are living with each other without the marriage. इसने कहा अगर आप देखोगे सेकंड Modernity में इस दौर में क्या हो रहा है, मैरिजेस में मैंने आपको पढ़ाया था कोहैबिटेशन हो रही है, गे मैरिज हो रही है, लेस्बियन मैरिजेस हो रही है। ये कहता है लोग साथ साथ रह रहे हैं विदाउट एनी मैरिज, मैरिज के बगैर ही कपल साथ साथ रह रहे हैं और उनके बच्चे हो रहे हैं, ठीक है। और ये क्या कहते हैं, divorce rate is very high, और डाइवोर्स रेट जो है वो भी दिन ब दिन बढ़ रही है, ठीक है। तो उसको वो क्या कहते हैं, सेकंड मॉडर्नाइजेशन, याद रखना। इसके बाद हमारे जॉर्ज जिमेल है। जॉर्ज जिमेल क्या कहते हैं, जॉर्ज जिमेल कहते हैं, सॉरी जॉर्ज रिटजर कहते हैं, रिटजर ने कहा Modernity is hyper rationality. ये भूल मत जाना, ये याद रखना, ये टर्म्स यही आएगा, ये बताइए ये किसने कहा है। Modernity is hyper rationality, इसने कहा हाइपर रैशनैलिटी यानी आप रीजन को क्या कर रहे हैं, अनयूजुअली यूज कर रहे हैं, ठीक है, और हाई डिग्री ऊंचाई तक ले रहे हैं आपको, जहां भी आपको, जहां आपको रीजन की जरूरत नहीं है वहां भी आप रीजन यूज करते हैं, ठीक है, unusual use of reason, hyper rationality. McDonaldization and Americanization, ठीक है। इसने एक बुक लिखी है जिसका नाम ही है मैकडॉनल्डाइजेशन। जो मैकडॉनल्ड्स है ना, जो रेस्टोरेंट सभी बन रहे हैं पूरे पूरे हर किसी कंट्री में बन रहे हैं इस नाम पे, तो वहाँ जाना, वहाँ खाना, फास्ट फूड खाना, क्रेडिट कार्ड यूज़ करना, that is the McDonaldization, examples of McDonaldization. तो इसकी बुक है the McDonaldization of society and investigation into the changing character of contemporary social life, ये इसकी बुक है, ये याद रखना। तो मैकडॉनल्ड्स क्या होता है, you know the McDonald's, आपको पता होगा। Series of restaurants all over the world बढ़ रहा है इसके नाम पे। दे आर द क्रेज, ये न्यू जनरेशन जो है इनका क्रेज है कि यहाँ जाना, यहाँ खाना, ठीक है। तो न्यू जनरेशन जो है इनका क्रेज है ये यहाँ जाना, यहाँ खाने के लिए जाना, कहाँ, इन मैकडॉनल्ड्स में, यानी इन रेस्टोरेंट्स में जाना। तो न्यू जनरेशन कंसिडर्स, जो नई जनरेशन वो कंसिडर करती है fashionable for the refreshment and for social meet, ठीक है, वहाँ मिलना, क्रेडिट कार्ड्स, ये होता है मैकडॉनल्डाइजेशन, फास्ट फूड खाना आर द एग्जाम्पल्स ऑफ, ठीक है। <clears throat> देन रिट्जर ने क्या कहा, hyper rationality can be presented in the following formula. तो हाइपर रैशनैलिटी को हम इस तरह से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। किस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं, इस तरह से हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। किस तरह से, जैसे rationality, hyper rationality formal plus substantive, substantive plus theoretical rationality, ये कहा किसने, रिट्जर ने, इसको हम बोलते हैं हाइपर रैशनैलिटी, ठीक है। तो ये दोनों रैशनैलिटी जो है ये मैक्स वेबर ने यूज की है और थ्योरेटिकल रैशनैलिटी रिट्जर ने यूज की है। अमेरिकनाइजेशन वो क्या बोलता है, वो बोलता है Americanization means America is generally seen as a centre. America जो है वो सेंटर है किसका, Modernity का। मतलब Modernity जो है वो कहाँ से आती है, वो अमेरिका से ही निकलती है, जिसको लोग फिर बाकी कंट्रीज फॉलो करते हैं, ठीक है।
Then we will understand Zygmunt Bauman, ठीक है। जिगमंड बोमन ने क्या कहा, इसने कहा Modernity इज होलोकॉस्ट। होलोकॉस्ट का समझ, होलोकॉस्ट आप समझते हो, होलोकॉस्ट किसे बोलते हैं? होलोकॉस्ट बोलते हैं जब ज्यूज का क्या हुआ था, जब मास मर्डर हो जाता है किसी का, ठीक है, तो उसको हम होलोकॉस्ट बोलते हैं, ठीक है। इसकी एक बुक है ज्यूज, इसकी बुक है इनमिटे intimidation intimidation of the of the post modernity, ठीक है। तो होलोकास्ट क्या क्या हुआ था, होलोकास्ट जो हुआ था ज्यूज का, Jews were destroyed by the Nazi जो थी, जो हिटलर की हुकूमत थी, जो हिटलर की डिक्टेटरशिप थी, उसमें किसको होलोकास्ट किया गया था, यानी मास मर्डर किया गया था ज्यूज को, ठीक है। ये कहता है how does Holocaust work with rationality. ये कहता है जो होलोकास्ट है ये रैशनैलिटी के साथ हुआ था, ठीक है। कैसे, इसने खुद कहा। सीधा होलोकास्ट ऑफ जर्मनी, ये कहता है आप देखिए जो जर्मनी में होलोकास्ट हुआ था ज्यूज का, ठीक है। Defining the Jews problem, Hitler said, जो ज्यूज की वहां एक प्रॉब्लम थी कि ज्यूज के साथ क्या किया जाए, ज्यूज को एक प्रॉब्लम बनाया गया था, तो हिटलर ने उनको कहा था, हिटलर सेड, हिटलर ने कहा था गेट रिड, इनसे नजात पाने के लिए of the Jews and every problem is solved, कि ज्यूज से नजात मिलेगी, यानी ज्यूज जो है अगर इनसे नजात मिलेगी जर्मनी की हर कोई प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मीन्स अगर ये नहीं रहेंगे तो जर्मनी की सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी, यानी ज्यूज की डेथ, ज्यूज का डिस्ट्रक्शन को बताया गया ये सोल्यूशन है जर्मनी के प्रॉब्लम्स का, ठीक है। देन उन्होंने फिर क्या किया, सॉरी वन सेकेंड, सो जो जर्मनी के ब्यूरोक्रेट्स थे, the German bureaucrats picked up the solution given by the Hitler. जो जर्मनी के ब्यूरोक्रेट्स थे, ब्यूरोक्रेट्स मीन्स जो वहां के रूलर्स थे उस वक्त, जो एडमिनिस्ट्रेशन में थे, उन्होंने यही सोल्यूशन लिया। किसका, जो हिटलर ने कहा कि इनसे नजात पाओ, इनको खत्म कर दो, इनको डिस्ट्रॉय कर दो, जर्मनी के सारे प्रॉब्लम सोल्यूशन, इनका सोल्यूशन हो गया। एंड अप्लाइड, और उन्होंने उसी को अप्लाई किया rationally to solve a series of today's problems. उन्होंने उसी को फॉलो किया और क्या किया, ज्यूज का मास मर्डर किया और कहा कि यही, इसी से क्या होगी, सारे जर्मनी के सारे सॉल्यूशंस। तो ये क्या कहते हैं, जिगमंड बोमन कहते हैं कि ये रैशनली यूज किया गया, ठीक है। जैसे उन्होंने कहा, जिगमंड बोमन कहते हैं Holocaust was not the result of irrationality. आप बोलोगे वो इररेशनैलिटी थी, नहीं, ये कहता है नहीं, वो इररेशनैलिटी की वजह से नहीं हुआ है। Or the pre modern, or the pre modern barbarity, ठीक है। इसने कहा it is not, it is not because of the irrational.
तो ये क्या कहता है, जिगमंड बोमन कहता है बट बट ये इस वजह से नहीं हुआ इरेशनैलिटी की वजह से, ये कहता है but rather it was the product of modern rational bureaucracy. ये इस वजह से आया जो मॉडर्न रैशनैलिटी थी, जो मॉडर्न रैशनल ब्यूरोक्रेसी हम जिसे कहते हैं, ये इसी का प्रोडक्ट बना, इसी की वजह से आया। क्या? It was not a crazed lunatic. Lunatic मतलब होता है इल माइंड, वो उनका दिमाग वो मेंटल नहीं थे। Then who created and managed the Holocaust, जिन्होंने ये किया और बनाया होलोकास्ट, बट हाईली, वो हाईली रैशनल थे, ठीक है, and otherwise quite normal bureaucratic, वो लाइक नॉर्मल ब्यूरोक्रेटिक्स थे। इसका मतलब है विलियम जिगमंड कहता है जब लोगों का होलोकास्ट हो जाएगा, लोगों को मारा जाएगा on the basis of rationality, और ये कहा जाएगा हमने इसको एक अपना सोल्यूशन, हमारी जो प्रॉब्लम थी उसका सोल्यूशन निकाला, तो उसी को क्या कहा, होलोकास्ट कहा। किसने? जिगमंड बोमन ने कहा Modernity मीन्स होलोकास्ट, ठीक है। देन जिन्स देन देन हमारे पास आते हैं हेबरमास। हेबरमास ने क्या कहा? हेबरमास ने कहा modernity is rationality and and an unfinished project. ये याद रखना, ये भूल मत जाना, अनफिनिश्ड प्रोजेक्ट किसने कहा है? हेबरमास ने कहा है। तो इसकी एक बुक है जिसका नाम है philosophical discourse of the modernity, ये भी याद रखना। ये कहते हैं modernity is rationality and unfinished project, यानी जब लोग किस पे ज्यादा जोर दे, रैशनैलिटी पे ज्यादा जोर दे, रीजन से ज्यादा काम करे, ठीक है, as compare to other things, reason को फ्रंट लाइन पे रखे। अनफिनिश्ड प्रोजेक्ट का मतलब क्या होता है? अनफिनिश्ड प्रोजेक्ट का मतलब होता है कि Modernity अभी खत्म नहीं हुई है, इसको बहुत सारा काम अभी भी करना है। Means he said a number of people in any society, बहुत सारे लोग इन किसी भी सोसाइटी में, particularly African, South African and Asian countries, Asian हम लोग आते हैं, ठीक है, और वो क्या है, वो है marginalised and live below the poverty line. यहाँ अभी भी लोग बिलो द पॉवर्टी लाइन रह रहे हैं, यानी अभी भी वो गरीब लोग हैं। They yet they had yet to get the benefits, उनको अभी भी बेनिफिट्स Modernity के नहीं मिले हैं। तो that is why he is saying that modernity is an unfinished project, ये अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी भी इसका काम है, अभी भी इसका फायदा जो है वो इन लोगों को पहुंचना चाहिए, ठीक है। देन उसके बाद आपको याद रखने हैं मायरॉन, मायरॉन वाइनर आपको याद रखने हैं, इसने बुक लिखी है modernisation dynamics of the growth, modernisation the dynamics of the growth इसकी बुक है, ये याद रखना। इसने इसमें क्या कहा है, इसने कहा है including the writers of 25 western scholars, इसने इस बुक में 25 वेस्टर्न स्कॉलर्स को लिया है और कहा है, he said over a time, time होने के बाद the rest of the world would become just like. इसने कहा कुछ साल होने के बाद जो वर्ल्ड है वो सेम सेम दिखेगा, Why? Because he said जो मॉडर्नाइजेशन है is an action program. Modernization हर किसी सोसाइटी में चेंज लाएगा। जब ये चेंज लाएगा मॉडर्नाइजेशन, मॉडर्नाइजेशन का मॉडल, इंडस्ट्रियलाइजेशन आएगी, ठीक है, तो वर्ल्ड जो है वो सेम सेम दिखेगा। जो डाइवर्सिटी डिफरेंसेस है वर्ल्ड में अपनी अपनी कंट्रीज में, वो धीरे धीरे किसकी ओर हो जाएंगे, लाइक यानी सेम सेम दिखेंगे, ठीक है। क्यों इसने क्या कहा, याद रखना, ये भूल मत जाना। वाइनर ने कहा है modern, he said modernization is an action program. ये एक्शन प्रोग्राम है, एक्शन प्रोग्राम मतलब ये काम करता है किसके लिए, चेंज के लिए सोसाइटी में, ठीक है। इससे सोशल चेंजेस आएंगे सोसाइटी में। फिर उसके बाद आपको याद रखने हैं गुनार मेडाल को, ठीक है। गुनार मेडाल का आपका याद रखना है कनेक्टेड विद द वॉल्यूम, इसका एक बुक है जो बहुत ही फेमस है जिसका नाम एशियन ड्रामा, ये एग्जाम में आ सकती है, इसके 99 पॉइंट चांसेस बनते हैं, ठीक है। इसका नाम क्या है, एशियन ड्रामा है इसका नाम। An inquiry into the poverty of nations, जिसमें इंक्वायरी की गई, सीखा, ये सर्वे किया गया किसके बारे में, into the point point into the poverty of the nations की नेशंस की पॉवर्टी क्या है। While analysing the situation of the Asian country, जब एशियन कंट्रीज की सिचुएशन को इसने एनालाइज किया, जब उसको इसने सीखा, इसने क्या कहा, गुनार मेडाल ने क्या कहा, गुनार मेडाल ने कहा, देखिए इसने क्या कहा, ही कंक्लूडेड, इसने कहा दैट ओनली द अल्टरनेटिव, एक ही अल्टरनेटिव लेफ्ट है किसके लिए, within those nations use to adapt, उन नेशंस को, साउथ एशियन नेशंस को अडॉप्ट करने के लिए that modernization as their way to program. उनको क्या फॉलो करना है, अगर, अगर किसी भी एशिया के देश को, जो गरीब लोग हैं, एशिया के कंट्री जो हैं, उनको अमीर अगर बनना है तो इनको कौन सा मॉडल फॉलो करना है, उनको मॉडर्नाइजेशन फॉलो करनी है, यानी इंडस्ट्रियलाइजेशन फॉलो करनी है, ठीक है, मॉडर्न सर्वेलेंस फॉलो करनी है, मिलिट्री पावर यानी वो मॉडर्नाइजेशन का कंसेप्ट वेस्ट से आया है, जिस तरह से उन्होंने कहा है कि मॉडर्नाइजेशन सेक्युलर स्टेट है, वो ही मॉडल फॉलो करना पड़ेगा ताकि उनकी कंट्री क्या हो जाए, डेवलप्ड कंट्री हो जाए। तो इसी के साथ आज का हमारा लेक्चर खत्म होता है एंड, uh, इसी के साथ हमारा लेक्चर जो है वो फिनिश होता है। मॉडर्नाइजेशन जो है ये टॉपिक खत्म हुआ, हुआ है। अब ग्लोबलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन पे हम कुछ मेन Sociologists को पढ़ेंगे और इंडियन Sociologists को पढ़ेंगे और उसके बाद हम यूनिट सेकंड पे आएंगे। तो, अ, अ, प्लीज़ इस चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है शेयर कीजिए बाकी स्टूडेंट्स के साथ और, अ, कमेंट्स भी करते रहिए। अगर आपको अच्छा मटेरियल, अच्छा कंटेंट मिल रहा है तो प्लीज़ उससे मोटिवेशन मिलती है। Thanks, thanks to all of you.